भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस समय अपने छह दिवसीय विदेशी दौरे पर हैं। इस दौरान pm modi कई देशों के राजनेताओं से मिलने के साथ ही कई कार्यक्रमों में भी शामिल हो रहे हैं। साथ ही इन देशों में हो रहे रह रहे भारतीय मूल के नागरिकों से भी pm modi मिल रहे हैं। pm modi दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता हैं। ऐसे में pm modi जहां भी जाते हैं, वहां उनका काफी आदर सत्कार किया जाता है। सिर्फ भारतीय मूल के निवासियों द्वारा ही नहीं, बल्कि उन देशों के राजनेताओं द्वारा भी आज भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला, जब pm modi को फिजी और पापुआ न्यू गिनी के सर्वोच्च सम्मान से नवाजा गया। फिजी और पापुआ न्यू गिनी में आज pm modi को दोनों देशों के सर्वोच्च सम्मान से नवाजा गया। पहले फिजी देश के प्रधानमंत्री सात्विनी राबुका द्वारा pm modi को फिजी के सर्वोच्च सम्मान्य Companion of the Order of Fiji से नवाजा गया। इसके बाद उन्हें पापुआ न्यू गिनी के सर्वोच्च सम्मान Companion of the Order of Logohu से नवाजा गया। pm modi को इस सम्मान से पापुआ न्यू गिनी के गवर्नर जनरल बॉब डाडी ने नवाजा। pm modi के दोनों देशों के सर्वोच्च सम्मान से फिजी में ही नवाजा गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दुनिया भर में बहुत ही कम लोगों को इन दोनों देशों के सर्वोच्च सम्मान से नवाजा गया है। इस लिस्ट में अब pm modi का भी नाम शामिल हो गया है। pm modi ने फिजी और पापुआ न्यू गिनी के सर्वोच्च सम्मान को देश को समर्पित किया है। उन्होंने कहा कि ये दोनों सम्मान सिर्फ उनके लिए ही नहीं, बल्कि देश के 140 करोड़ लोगों के लिए भी। रिपब्लिक ऑफ पलाऊ ने राष्ट्रपति सुरंगेल विप्स जूनियर ने भी pm modi को एबॉक्ल अवार्ड से सम्मानित किया। इस अवार्ड की रिपब्लिक ऑफ पलाऊ के लोगों में काफी अहमियत है और इसका स्थानीय संस्कृति से गहरा संबंध है।